इस हफ्ते अगर आपको comedy movie देखने का मन है तो मैं सजेस्ट करूंगा दोस्तों mubaraka जरूर जाए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं rakesh और स्वागत है आपका हमारे channel Hindi film review में। तो आइए रिव्यू करते हैं कॉमेडी से भरपूर फिल्म mubaraka की। mubaraka की कहानी Karan और Charan की है। दोनों जुड़वा भाई है और दोनों की भूमिका Arjun Kapoor ने निभाई है। उनके माता-पिता की मौत एक कार एक्सीडेंट में हो जाती है, जिसके बाद उनके चाचा करतार सिंह यानी कि Anil Kapoor Karan को पालन पोषण के लिए अपने लंदन में रहने वाली बहन के पास भेज देते हैं और Charan को अपने पंजाब में रहने वाले भाई के पास भेज देते हैं। अब दोनों जैसे ही बड़े होते हैं उनके घर वाले उनकी शादी के रिश्ता ढूंढना शुरू कर देते हैं। Karan की गर्लफ्रेंड स्वीटी यानी कि Ileana D Cruz है और Charan की गर्लफ्रेंड बिंकल यानी कि Athiya Shetty है। अब कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग और कंफ्यूजन की वजह से Karan का रिश्ता Charan की गर्लफ्रेंड से हो जाता है और Charan का रिश्ता Karan की गर्लफ्रेंड से हो जाता है। तो हालांकि करतार सिंह यानी कि Anil Kapoor इस कंफ्यूजन को दूर करने में अपनी पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन उनके जो आइडियाज हैं वो एक के बाद एक आइडिया फेल होते जाते हैं, जिसके कारण कहानी में और भी टर्निंग पॉइंट्स आते जाते हैं। और इस तरह कई सारे ट्विस्ट एंड टर्न और कंफ्यूजन के साथ फिल्म एक कॉमेडी का रूप लेती है, जिससे देखने में खूब मजा आता है। तो जानते हैं दोस्तों इस फिल्म के स्क्रीन प्ले के बारे में। फिल्म का स्क्रीन प्ले लिखा है बलविंदर सिंह जनुजा और गुरमीत सिंह ने, और ये कहना पड़ेगा कि पटकथा यानी कि स्क्रीन प्ले ही इस फिल्म की जान है। पटकथा में दर्शकों को कंफ्यूजन ना हो इसका बखूबी ध्यान रखा गया है। एक के बाद एक ट्विस्ट एंड टर्न आते जाते हैं और कई सारे पारिवारिक रिश्ते को बहुत ही अच्छी तरीके से फिल्म में दर्शाया गया है। अगर एक्टिंग की बात की जाए तो Arjun Kapoor ने अच्छी एक्टिंग की है Charan और Karan के रूप में। स्पेशली मुझे अगर आप पर्सनली पूछेंगे तो Charan की एक्टिंग बहुत ही अच्छी लगी। Anil Kapoor को इस फिल्म का बैकबोन कहा जा सकता है। उन्होंने पूरी फिल्म में बहुत ही अच्छा अभिनय किया है। Charan के पिता की भूमिका में Pawan Malhotra ने बहुत ही अच्छा अभिनय किया है। उनका स्टार्टिंग से जो गुस्सा है और पूरी एक्टिंग है उसमें पूरी जान डाल दी है उन्होंने। उसी तरह Karan की मां के रूप में Ratna Pathak Shah ने भी जबरदस्त एक्टिंग की है। हीरोइंस में Ileana D Cruz ने अच्छी एक्टिंग की है। Athiya Shetty को हालांकि ज्यादा समय का रोल नहीं मिला है, लेकिन उनकी एक्टिंग ठीक-ठाक है। अन्य कलाकारों में Neha Sharma भी है, उनकी भी एक्टिंग ठीक है। डायरेक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म के डायरेक्टर है Anees Bazmee, और Anees Bazmee ने इतना बेहतरीन डायरेक्शन किया है। अगर गौर से इस फिल्म को देखा जाए तो इस फिल्म में सबसे ज्यादा जो उभर के आते हैं वो है Anees Bazmee। उनके डायरेक्शन की वजह से सभी एक्टर्स ने बहुत ही अच्छा काम दिखाया है, बहुत ही अच्छी एक्टिंग की है। एक बात और बताना चाहूंगा कि इस फिल्म में फैमिली रिलेशंस को भी बहुत ही अच्छी तरीके से निर्देशन ने दिखाया है। भाई बहन का जो किरदार है यानी कि Karan की माँ और Charan के पिता ने दोनों का बहुत ही अच्छी तरीके से भाई बहन का रिश्ता इस फिल्म में दर्शाया गया है और सही मायने में यदि कहा जाए तो इस फिल्म के जो मुख्य स्टार है वो निर्देशक Anees Bazmee ही है। फिल्म ओवरऑल बहुत अच्छी है, एक कॉमेडी फैमिली मूवी है। फिल्म जरूर जरूर हिट होगी और इसके 80 से 100 करोड़ कमाने की भरपूर उम्मीद है। कहानी, पटकथा और निर्देशन बहुत अच्छा होने की वजह से इस फिल्म को मैं दूंगा पाँच में से साढ़े तीन पॉइंट। तो ये था दोस्तों फिल्म mubaraka का रिव्यू। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करिए, शेयर करिए और हमारे channel को सब्सक्राइब करना भूलिएगा नहीं। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे एक रेड बटन दिया गया है, उसे जस्ट क्लिक करना है और आप सब्सक्राइब हो जाएंगे। तो इजाजत दीजिए दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।